हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Hopefully superb. चलिए आज की क्लास बिगिन कर रहे हैं। आज की क्लास बिगिन कर रहे हैं। थोड़ा सा हेल्थ इशू के चक्कर में हो सकता है आज की क्लास थोड़ी सी स्लो हो, लेकिन हम लोग खूब अच्छे से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम टीपी को रिकॉल करेंगे। आज हम लोग थोड़ा सा revision ख़त्म कर लेंगे। टीपी को रिकॉल करते हैं, ज़्यादा देर का काम नहीं है टीपी रिकॉल करना। और जब हम इसको रिकॉल कर लेंगे उसके बाद हम देखते हैं आगे क्या करना है। ठीक है, तो एक मिनट आ जाइए बस। हाँ जी, सबसे पहले हमने ट्रांसफ़र प्राइसिंग जब शुरू किया था, मैंने आपको बताया था कि देखिए ट्रांसफ़र प्राइसिंग जो था ये शुरू हुआ था निसान कंपनी वगैरह के द्वारा। It was basically a case of saving tax in US and Japan by Nissan. It was smart playing by Nissan and the reversal was done by uh, Coca-Cola. ये चीज़ मैंने आपको पढ़वाई थी और इससे उन्होंने काफ़ी टैक्स वगैरह सेव किया था, जिसकी वजह से हमारे करिकुलम में मल्टीनेशनल ट्रांसफ़र प्राइसिंग भी आया है। एनी how, हमें क्या देखना है, हमारे पास ट्रांसफ़र प्राइसिंग के अंदर, मल्टीनेशनल ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र प्राइसिंग के अंदर टैक्सेशन इफेक्ट नहीं है सच। हमें ये देखना है कि हर हमारे पास कई डिविजन्स हैं, या let us से टू डिविजन्स है, एक सेलिंग सब यूनिट, एक बाइंग सब यूनिट। जो सेलिंग सब यूनिट है वो अपने गुड्स मार्केट में भी सेल कर सकती है let us से, और वो इंटरनली भी ट्रांसफ़र कर सकती है। बाइंग सब यूनिट भी मार्केट से परचेज कर सकती है, let us से इंटरनली भी परचेज कर सकती है। अब सबसे पहले दिमाग में हमारे को ये बात रखनी है कि इनका ऑब्जेक्टिव let us से प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना है, और let us से ये रेलेवेंट कॉस्टिंग फॉलो कर रहे हैं ये देखने के लिए कि कितने कम से कम पे चार्ज करें, क्या ज़्यादा से ज़्यादा हमें चार्ज करना चाहिए। ये हमारा एक बहुत बेसिक सा कॉन्सेप्ट मैं लेके चल रहा हूँ। तो अगर आप ये रेलेवेंट कॉस्ट लेके चल रहे हैं तो आप क्या कहेंगे, आप कहेंगे देखिए सेलिंग सब यूनिट जो होगी ना वो क्या कहेगी, वो कहेगी मैं मिनिमम मैं मिनिमम क्या चार्ज करूंगी, एक तो मैं रेलेवेंट चार्ज कॉस्ट चार्ज करूंगी, साथ में मैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट चार्ज करूंगी। टू थिंग्स मैं चार्ज करूंगी, एक तो रेलेवेंट कॉस्ट, सेकंड क्या अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, ये चार्ज करेगी सेलिंग सब यूनिट। अच्छा बाइंग सब यूनिट क्या कहेगा, बाइंग सब यूनिट कहेगा कि देखो मैं ज़्यादा से ज़्यादा कितने पे करूंगा, मैक्सिमम मैं कितने पे करूंगा। वो कहेगा कि मैक्सिमम मैं जब पे कर रहा हूँ तो मैं ये देखूंगा यही चीज़ मार्केट में जाऊं तो कितने की मिलती है।
सेम चीज मैं मार्केट में कितने की ले सकता हूँ। अच्छा, फिर मैं देखूंगा कि आखिरकार इसी चीज को यूज करके लेट अस से मार्केट में नहीं है, इसी चीज को यूज करके मैंने लेट अस से टू रुपी और एक्स्ट्रा कॉस्ट लगा के कितने की सेल की, लेट अस से ट्वेंटी की सेल की, लेट अस से ट्वेंटी की सेल की। अब मतलब इसका मतलब ये है अगर मैंने ट्वेंटी की सेल की और मेरी टू रुपी और एक्स्ट्रा कॉस्ट है, अब मैंने प्रॉफिट वगैरह मैं बीच में नहीं देख रहा, प्रॉफिट मान के चलिए मैं कुछ नहीं अर्न करना चाह रहा, मैं परचेजिंग बाइंग सब यूनिट हूँ, मैं कुछ अर्न नहीं करना चाह रहा प्रॉफिट, मतलब मैं मैक्सिमम एटीन रुपीज देना चाहूंगा इंटरनल ट्रांसफर के लिए, मैक्सिमम कितने देना चाहूंगा, एटीन रुपीज। तो अब आपने कहा टू चॉइसेस आ गई मैक्सिमम में, लोअर वाली लेंगे या तो एटीन, एटीन जो मैंने बोला इसे कहेंगे नेट इंक्रीमेंटल रेवेन्यू, या फिर मार्केट प्राइस की कितने का मार्केट में मिल रहा है। दोनों में से जो भी लोअर होगा वो टीपी पूरा वो नहीं होगा, उसमें से भी हम माइनस करेंगे। अब जो भी लोअर है हमने ले लिया, लेट से 18 लोअर है तो 18 ले लेंगे, या मार्केट प्राइस लेट से 15 है तो 15 ले लेंगे, whatever is the lower figure हम वो ले लेंगे। उसमें से हम देखेंगे कि इंटरनल ट्रांसफर करने में क्या मेरी कुछ स्पेशल कॉस्ट लग रही है। If that special cost is being incurred by buying subunit, I am not talking about selling subunit, if that is being incurred by buying subunit, such special cost shall be subtracted to calculate the maximum transfer price. बहुत सीधी सी बात है, अगर हम कुछ एक्स्ट्रा इनकर कर रहे हैं तो हम उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे ताकि हमें पता चल जाए कि मैक्सिमम टीपी हमारा कितना होना चाहिए। बताइए सबको क्लियर है, ठीक है ना। अच्छा, ये टीपी का बेस होता था, तो इससे हमने डिसाइड करना शुरू किया। हमने कहा कि यार मिनिमम टीपी और मैक्सिमम टीपी आ गया। अब देखो सबसे बढ़िया टीपी जो होता है गोल कॉन्ग्रुएंस के लिए वो, वो कौन सा होता है, नेगोशिएटेड ट्रांसफर प्राइस। क्यों? दोनों बैठते हैं, दोनों के पास ऑटोनॉमी होती है, डिसीजन मेकिंग पावर होती है, दोनों डिवीजन साथ में डिस्कस करते हैं कि क्या बेस्ट रहेगा, और ऑब्वियसली वो अपने बेस्ट के लिए वो बहुत बढ़िया तरीके से डिस्कशन करते हैं, और, और ऑब्वियसली वो, वो जिस रेंज के बीच में कर रहे होते हैं मिनिमम टीपी और मैक्सिमम टीपी, उसके बीच में कुछ भी चूज करें तो कंपनी एज अ होल का बेनिफिट होता है, ठीक है ना। तो गोल कॉन्ग्रुएंस भी इसीलिए चल रहा होता है। इसके ऊपर हमने देखिए कई तरीके के क्वेश्चन किए थे। इसमें हमने सीखा था रेलेवेंट कॉस्ट, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कैसे निकालते हैं, अलग अलग तरीके के क्वेश्चन किए थे और बहुत मेहनत की थी हमने इसके ऊपर, रेंजेस समझी थी कि किस तरीके से निकालते हैं। फिर हम थोड़ा सा आगे बढ़े थे, प्रोडक्ट मिक्स डिसीजन के साथ भी इसको लगा के देखा था। अभी various kind of transfer pricing पे मैं आऊँगा। मैंने इसके अंदर आपको product mix decision, pricing decision सबके साथ इसको करना सिखाया था। मैंने आपको कहा था कि देखिए प्रोडक्ट मिक्स डिसीजन जैसे है तो आप, आपको मालूम है अगर मान के चलिए की फैक्टर है, लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, तो आप उन लिमिटेड रिसोर्सेज को पहले ये देखेंगे कि पहले किस पे लगाऊं, फिर किस पे लगाऊं, फिर किस पे लगाऊं, एज पर रैंकिंग।
और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पे आप ये देखेंगे जिस पे सबसे कम कंट्रीब्यूशन पर आ रहा है उसको अपॉर्चुनिटी को लूज करके आप चाहेंगे हम अगर इंटरनल ट्रांसफर कर रहे हैं या कुछ भी डिसीजन ले रहे हैं तो वो करें, आप अपॉर्चुनिटी कॉस्ट उसके बेस पे निकालना चाहेंगे। तो इसके अंदर कुछ स्पेशल नहीं था, बस मिनिमम टीपी निकालने के लिए हम देखते थे कि हमारी, हमारे इस समय करंट प्रोडक्शन मिक्स कौन सा है, और अगर मैं इंटरनल ट्रांसफर करता हूं तो वो करंट प्रोडक्शन मिक्स चेंज होगा, तो उसको चेंज करते समय किसकी प्रोडक्शन कम को, को हम रिड्यूस करते थे जिस पे हमारा कंट्रीब्यूशन सबसे कम कंट्रीब्यूशन पर की फैक्टर आ रहा होता था, उसको हम कम कर देते थे ताकि हम इंटरनली ट्रांसफर कर सकें। इसके बाद आपने कहा, इसके बाद आपने कहा सर यहाँ तो आ गए, इसके बाद आपने कहा ये बिल्कुल इसी तरीके के क्वेश्चन थे, हमने काफ़ी प्रैक्टिस की थी एक्चुअली। फिर हम आ गए थे सिंपल प्रॉफिटेबिलिटी रिलेटेड क्वेश्चन में, मतलब इसके अंदर कुछ स्पेशल नहीं था, बिल्कुल सिंपल प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर देख रहे होते थे कि आखिरकार किस सिचुएशन में कितना प्रॉफिट है। अब कई लोग कहते हैं कि सर इस तरीके के क्वेश्चन नहीं आते, देखो क्वेश्चन किस तरीके का आ जाए यू नेवर नो, तो हमने हर तरीके के क्वेश्चन किया था, ठीक है। सिंपल प्रॉफिटेबिलिटी रिलेटेड क्वेश्चन भी बिल्कुल इसी तरीके का एक क्वेश्चन था। ये हर सिचुएशन के अंदर हमने प्रॉफिट निकालना सीखा था, बस क्वेश्चन की लाइंस को इंटरप्रेट करते थे। इसमें हमने एक चीज समझी थी, अगर कभी, अगर कभी आपको वेरिएबल कॉस्ट दी हो, सो वी ऑलवेज अज्यूम कि variable cost is excluding of material cost या ट्रांसफर प्राइस, ये हम मान के चल रहे होते थे। अगर ट्रा-, अगर मान के चलिए वेरिएबल कॉस्ट भी दे रखी है और मटेरियल भी दे रखा है, तो हम कभी भी वेरिएबल कॉस्ट के अंदर वे-, अ, हम ट्रांसफर प्राइस या मटेरियल नहीं लेके चलते थे, क्योंकि it can be different under different situations. अच्छा, इसके बाद हम आ गए थे, इसके बाद मैं आ गया था कहाँ पे, इसके बाद एक हमने समझा था कि टीपी निकालने के लिए ना कई बार एक अप्रोच फॉलो करनी पड़ती है, जिसके अंदर क्या होता है, हमारा प्रॉफिट या कंट्रीब्यूशन दे रखा होता है। क्या दे रखा होता है? प्रॉफिट या कंट्रीब्यूशन दे रखा होता है। और प्रॉफिट या कंट्रीब्यूशन को हम करते कैसे हैं, प्लीज ध्यान से सुनना मेरी बात। प्रॉफिट या कंट्रीब्यूशन को हम लोग शेयर कर देते हैं कॉस्ट के रेशियो में। मतलब जैसे यहाँ पे कंट्रीब्यूशन था, टोटल कंट्रीब्यूशन आया 58,125, अब अगर टीपी निकालना है तो मैं कैसे निकालूंगा? टीपी निकालना है इंटरनली, तो आप कहेंगे कि यार सर आप पता है क्या करोगे, आप कहोगे 5000 एक्स, सबसे फर्स्ट डिवीजन क्या करेगी सेकंड डिवीजन से, एक तो 5000 चार्ज करेगी, secondly it will charge 58,125 into 5000 over 16,875, ये हम कहेंगे ये 16,875 है, तो आप कहेंगे ये इंटरनल ट्रांसफर होगा। अब ये टीपी, अब देखो इस तरीके से टीपी बढ़ता जाएगा, ऐसे यहाँ पे, ऐसे यहाँ पे। तो आप कहेंगे कि सर इंटरनली जब हम टीपी निकाल रहे हैं तो हम क्या करते हैं, हम कंट्रीब्यूशन को, हम क्या करते हैं, हम कंट्रीब्यूशन को शेयर कर देते हैं या प्रॉफिट को शेयर कर देते हैं, वेरी कंट्रीब्यूशन को वेरिएबल कॉस्ट के रेशियो में या प्रॉफिट को, आपने कहा कैसे, आपने कहा प्रॉफिट को हम कर देते हैं कॉस्ट के रेशियो में, तब टोटल कॉस्ट ऐड कर रहे होते हैं। आपने कहा देखिए इस तरीके से किया तो एक तो ये टीपी हो गया, वेरिएबल कॉस्ट हो गई, और आपने कहा कि सर और प्रॉफिट का शेयरिंग हो गया। इस तरीके से हम इंटरनल ट्रांसफर डिसाइड करते हैं। अच्छा और भी कुछ था, हाँ एक था मल्टीनेशनल ट्रांसफर प्राइस। इसके बाद हमने मल्टीनेशनल ट्रांसफर प्राइस भी सीखा था। हमने कहा देखो मल्टीनेशनल ट्रांसफर प्राइस जो है वो कुछ स्पेशल नहीं है, कई लोग इसको बहुत स्पेशल बोलते हैं, कहते हैं ये तो सिंपल सी चीज़ है, हम इंटरनेशनली ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो बस ये देख रहे हैं कि यार इंटरनेशनली जब ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो हमारे को किस सिचुएशन में ज़्यादा बेनिफिट है। कई बार इसके अंदर रियल ट्रीटीज़ नहीं लेके चलनी हमें, लेकिन जो टैक्सेशन इफेक्ट है वो भी दे रखा होगा और उसके हिसाब से हमें सोचना होगा कि नेट बेनिफिट कहाँ पे है, कहाँ पे ज़्यादा प्रॉफिट शो करने में मुझे नेट बेनिफिट है। ठीक है, जैसे हमने यहाँ पे हमने एक, एक वन और टू क्वेश्चंस में डील किया था। सबसे लास्ट में हम आए थे स्ट्रेटेजीज बनाने। इसके अंदर ये क्वेश्चंस कोई सेट पैटर्न पे नहीं होते, there is nothing as such that this question will be done in this particular manner और this question will be done in that particular manner. तो आप क्या करते हैं, आपका जो भी क्वेश्चन आता है उसमें सबसे पहली अप्रोच आपको लेके चलनी होती है कि कंट्रीब्यूशन पर यूनिट निकालना है। अगर आप कंट्रीब्यूशन पर यूनिट हर पर्टिकुलर सिचुएशन में निकालना आता है आपको, देन मोस्ट प्रोबेबली आपसे ये सारे क्वेश्चंस बहुत इजीली बन जाएंगे, क्योंकि ये most probably contribution per unit पे ही टिके पड़े हैं और कुछ भी नहीं। बस हर सिचुएशन के अंदर में आपने यही सोचना है कि क्या मेरा कंट्रीब्यूशन पर यूनिट होगा। दोस्तों जो सोच लेता है वो क्वेश्चन बड़े ही इजीली कर लेता है, जो नहीं सोच पाता वो दिक्कत कर जाता है। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट इसके अंदर यही है। अच्छा एक चीज और सुनना दोस्तों, ये जैसे ये क्वेश्चन, जैसे क्वेश्चन 48 है, ये नवंबर 19 में भी, नवंबर 20 में भी आया था। ठीक है, सेम क्वेश्चन आया था, थोड़ा सा फिगर, नाम और फिगर चेंज करके। अब, अब जब क्वेश्चन आपके सामने आता है ना, तो कई बार क्या होता है हमारे सामने क्वेश्चन वही उठ के आ जाता है, तो हम कहते हैं अच्छा ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन तो पड़ा हुआ है, और हम गलती क्या कर जाते हैं, अचानक क्वेश्चन देख निकाल, आ, नीचे जा रहा था तो देख लिया, हम गलती क्या कर जाते हैं, हम इस क्वेश्चन को देखने के बाद ये सबसे बड़ी गलती कर जाते हैं कि हम सोचते नहीं कि यार there are possibilities, there are possibilities.
कि थोड़ा सा क्वेश्चन में कहीं ट्विस्टेड हो, तो जब भी क्वेश्चन सिमिलर आए, ये मेरी रिक्वेस्ट है, ये मत सोचना कि ये पढ़ा हुआ है, ठीक है पढ़ा हुआ है तो याद अच्छे से आता है, लेकिन उसको ध्यान से दोबारा रीड करिएगा, maybe there is some certain small change जिससे क्वेश्चन का काफी कुछ चेंज हो जाए। बहुत छोटे से चेंज से हो सकता है क्वेश्चन काफी चेंज हो जाए। ये तो खैर क्वेश्चन वर्ड टू वर्ड आया था, कोई बड़ी चीज नहीं है, लेकिन आपके साथ ऐसा हो सकता है। जैसे उसी अटेम्प्ट में नेट नवंबर ट्वेंटी की अगर मैं बात करूं, if I am not wrong, जो क्वेश्चन फाइव आया था उसमें एक छोटा सा चेंज कर दिया था उसने। क्वेश्चन बेसिकली स्टडी मटेरियल क्वेश्चन था वाई कनेक्शन के ऊपर, तो लाइफ साइकिल कॉस्टिंग का क्वेश्चन था। उसके अंदर बस अंतर ये था कि स्टडी मटेरियल में पीवी रेशियो बोथ ईयर का नहीं, फर्स्ट ईयर का दे रखा था और उससे वेरिएबल कॉस्ट निकाल के हमें सेकेंड ईयर में लगानी थी, जबकि इजी कर दिया था इसने स्टडी में आपके एग्जामिनेशन पेपर ने, और उन्होंने क्या किया था, दोनों का अलग-अलग पीवी रेशियो दे दिया था, जिससे आपको वेरिएबल कॉस्ट दोनों की आप निकाल सकते थे इंडिविजुअली। अच्छा, इसके अंदर मैं एक, एक दो छोटी सी चीज़ें और बता रहा था। देखिए याद रखिए, एग्जामिनेशन के अंदर बिहेवियरल एस्पेक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ट्रांसफर प्राइसिंग जब आप रिवाइज कर रहे हैं तो आपको ये याद रखना है, जो भी आप इंटरमीडिएट प्रोडक्ट इंटरनली ट्रांसफर कर रहे हैं, इसके अंदर कई सिचुएशन होती है। कई बार इंटरनली वो फिक्स, मतलब कई बार एक्सटर्नली वो सेल नहीं हो सकता, कई बार हो सकता है। तो बिहेवियरल एस्पेक्ट समझने हमें हर हर टीपी के अंदर ज़रूरी है। तो मैं एक एक करके कॉन्सेप्ट बुक पे 9.1 पेज से शुरू कर रहा हूँ। सबसे पहला टीपी का मेथड था market price, market based transfer price, आपको भी याद है। ये बड़ा अच्छा टीपी होता था, क्यों? क्योंकि इसके अंदर हमें मालूम है जितने का मार्केट में हम सेल कर सकते हैं, सेलिंग सब यूनिट ये सोच रहा है उतना टीपी होना चाहिए, और उतने का ही मार्केट में हमें मिल रहा है तो ऑब्वियसली बाइंग सब यूनिट कह रहा है कि टीपी मेरा उस हिसाब से डिसाइड होगा। ठीक है, selling sub unit, buying sub unit TP उसी हिसाब से ले रहे हैं। तो अब इसके अंदर क्या होता है, प्रॉब्लम ये है, प्रॉब्लम ये है, ये तो सही है आ, कि दोनों बड़े खुश होते हैं और गोल कॉन्ग्रेंस भी होती है और कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ती है इसके अंदर। उन्हें मालूम है कि अगर मैं एक्स्ट्रा, जैसे सेलिंग सब यूनिट है वो कहेगा कि अगर मैं ज़्यादा चार्ज करूंगा तो बाइंग सब यूनिट मुझसे ना खरीद के ही और she, the manager of buying sub unit will purchase it from outside market. तो the manager of selling sub unit performs effectively, वो अपनी कॉस्ट भी कंट्रोल करके रखता है सब कुछ। लेकिन लेकिन क्या होता है, लेकिन क्या होता है अब इसकी वजह से अब हम ये तो सोच रहे हैं कि यार गुड्स इक्वली गुड होने चाहिए, लेकिन कई बार क्या करता है सेलिंग सब यूनिट इंफीरियर क्वालिटी के गुड्स अप्लाई करना शुरू कर देता है, देना शुरू कर देता है इंटरनली। तो उस चीज़ को बड़ा ध्यान देना है, क्योंकि अगर ऐसा वो करेगा तो उससे सबसे बड़ी दिक्कत क्या होगी, उसका बिजनेस जो है वो छूट जाएगा, बाइंग सब यूनिट लेने से मना कर देगा और फिर गोल कॉन्ग्रुएंस नहीं आ पाएगा। तो हमें क्या करना होता है, इस चीज़ पे बड़ा ध्यान देना होता है कि इंटरनली जब गुड्स ट्रांसफर हो रहे हो, they shall not be of inferior quality. Shared profit related to cost हमने पढ़ा ही है। इसके अंदर एक सबसे बड़ा एडवांटेज ये है, हम ट्रांसफ़र करते पे एक तो वेरिएबल कॉस्ट या टोटल कॉस्ट लेके चल रहे हैं प्लस प्रॉफिट, लेकिन इसके अंदर बिहेवियरल कॉन्सिक्वेंस ये है कि सेलिंग सब यूनिट हो सकता है, क्योंकि उसको मालूम है मेरे पास तो प्रॉफिट आ ही जाना है, जितनी कॉस्ट इनकर करूंगा वो सारी कॉस्ट मेरे को बाइंग सब यूनिट पे कर ही देगा। तो वो कई बार वो क्या करता है, वो कई बार एफिशिएंसी से वर्क नहीं करता, वो कहता है जितनी भी कॉस्ट लगेगी वो तो सब बियर करेगा बाइंग सब यूनिट, तो मुझे एफिशिएंटली वर्क करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। आपने कहा कि sir cost based transfer price क्या होते हैं। कॉस्ट बेस्ड ट्रांसफर प्राइस में आप कहते हैं कि सर ध्यान देना, कॉस्ट बेस्ड ट्रांसफर प्राइस में क्या होता है, आप कहते हैं कि सर ध्यान दीजिएगा, कई तरीके के टीपी होते हैं। आपने कहा variable cost, full cost, total cost. हम लोग क्या करते हैं, ये बेसिकली कब लगाते हैं, जब जब सेलिंग सब यूनिट के पास आप ये कह रहे हो कि आसानी से गुड्स मार्केट में नहीं बिक रहे, बिक तो जाते हैं, सेलिंग सब यूनिट कह रहा है मार्केट में इजीली गुड्स नहीं बिक रहे, और और भी रीजंस हैं। आप कहते हैं कि यार सर ये जितनी भी कॉस्ट हैं ये तब लगती हैं जब मार्केट प्राइस बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होता है, कुछ इस तरीके की सिचुएशन होती है। हम लोग इंटरनली या फिर कंपनी सेट करना चाह रही होती है टीपी, तो ऐसी सिचुएशंस के अंदर हम ये वेरियस टाइप के कॉस्ट के मेथड्स अप्लाई करके देखते हैं। इसमें एक मेथड होता है स्टैंडर्ड कॉस्ट बेसिस। इसमें जो स्टैंडर्ड कॉस्ट बेसिस है वो इसलिए ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है आ, क्योंकि देखिए बाकी सारी कॉस्ट में तो ये है कि सेलिंग सब यूनिट कह रही है कि जितनी कॉस्ट इनकर करूंगा बाइंग सब यूनिट उतनी पे कर देगा, तो उसको कोई दिक्कत ही नहीं है, वो सोचता है मैं इनएफिशिएंट भी रहूंगा तो बाइंग सब यूनिट पे कर देगा, ये बिहेवियरल कॉन्सिक्वेंस है। स्टैंडर्ड कॉस्ट में क्या होता है, सेलिंग सब यूनिट के पास सबसे बड़ी दिक्कत ये आती है, अगर वो कुछ भी हरकत करता है उसकी कॉस्ट एक्स्ट्रा हो जाती है, नहीं भी करता मार्केट सिचुएशन चेंज हो गई उसकी कॉस्ट एक्स्ट्रा लग गई तो भी उसको बियर करना पड़ रहा है, तो सेलिंग सब यूनिट इस केस में डिसग्रंटल्ड हो जाता है। वो वो कहता है कि ये तो ज़बरदस्ती मेरे पे आपने बर्डन डाल दिया कि अगर मार्केट सिचुएशन चेंज है तब भी मुझे आप स्टैंडर्ड कॉस्ट के बेस पे पे करने को कह रहे हैं, दिस इज नॉट प्रॉम्प्ट, ठीक है। अच्छा, अब कई बार क्या करते हैं, कॉस्ट के साथ मार्कअप भी ऐड कर देते हैं। अब बाइंग सब यूनिट रोने लग जाता है, कहता है कि भाई इसने तो कोई मेहनत भी नहीं की, सेलिंग सब यूनिट भी खुश हो जाता है, सेलिंग सब यूनिट मालूम है इनएफिशिएंट भी रहेगा तब भी मार्कअप है, गारंटेड मार्कअप है। अगर वो अगर वो सोचिए, अगर वो इनएफिशिएंट भी है तब भी उसके पास मार्कअप है, इससे अच्छी क्या बात है। फुल कॉस्ट में तो ये था अगर मार्कअप नहीं भी दोगे तो भी गारंटीड क्या है, कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट से ऊपर जो भी मिल रहा है उसको तो फायदा, जबकि फिक्स कॉस्ट तो उसकी संक इन नेचर है। तो आप ये कहेंगे, आप ये कहेंगे इनके बीच में इस, इस चीज के चक्कर में ग्रजेस चलते रहते हैं आपस में। सेलिंग सब यूनिट कुछ कहेगा, बाइंग सब यूनिट कुछ कहेगा, ठीक है। तो ये बिहेवियरल कॉन्सिक्वेंस है। तो आप, आपका यहाँ पे, यहाँ पे हमारे साथ क्या है, अगर हम फुल कॉस्ट है एक्चुअल कॉस्ट चार्ज कर रहे हैं तो हम संक कॉस्ट चार्ज कर रहे हैं, चाहे मार्कअप ना भी करें, गारंटीड कंट्रीब्यूशन मिल रहा है सेलिंग सब यूनिट को। बाइंग सब यूनिट कह रहा है भाई ये तो जबरदस्ती मेहनत ही नहीं कर रहा, अच्छी कॉस्ट नहीं लगा रहा, जबरदस्ती ज्यादा कॉस्ट लगा रहा है, ये इनएफिशिएंटली वर्क कर रहा है। तो आपको, आपको शॉर्ट टर्म बेसिस पे इसको शूट, इसको रखने में कोई बुराई नहीं होती। नेक्स्ट हमें मालूम है नेगोशिएटेड, हमने शुरुआत ही इससे की थी। नेगोशिएटेड ट्रांसफर प्राइस में आपस में बैठते हैं, डिसीजन मेकिंग अच्छी होती है, ऑटोनॉमी होती है, आपको कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी और ओवरऑल आप कहेंगे गोल कॉन्ग्रुएंस होता है। लेकिन इसके अंदर सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, डिवीजन आपस में इस तरीके के कई बार डिसीजन लेते हैं कि वो सब ऑप्टिमल हो जाते हैं, decision company as a whole के हिसाब से नेगेटिव हो जाते हैं, जबकि उनकी अपनी डिवीजन के हिसाब से तो वो गुड डिसीजंस होते हैं। हमने कई क्वेश्चंस भी किए थे न्यूमेरिकल जिसमें इस तरीके की सिचुएशन हमने देखी थी। जैसे स्ट्रेटेजी बेस्ड क्वेश्चन में जो फर्स्ट क्वेश्चन किया था उसके अंदर हमने देखा था इंटरनल ट्रांसफर ना करके वो एक्सटर्नली सेल कर रहा था। क्यों? उसको सिक्सटीन ए को सिक्सटीन रुपीज पर यूनिट अर्न हो रहे थे, इंटरनल ट्रांसफर करने में थ्री रुपी अर्न हो रहे थे, लेकिन हमने गोल कॉन्ग्रुएंस के हिसाब से कहा था कि उसको इंटरनल ट्रांसफर करना चाहिए, उसको एक्सटर्नली सेल नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो आपने कहा ठीक बात है सर, लेकिन इसके अंदर सबसे बड़ी दिक्कत यह है नेगोशिएशन बहुत टाइम कंज्यूमिंग होती है, कई बार, कई बार इन दोनों के बीच में लड़ाई होने के चांसेस होते हैं, दोनों के बीच में कन्फ्लिक्ट तो है ही। और, और ये मोर और लेस, अब मान के चलिए मैं, मैं मेरे अंदर नेगोशिएशन स्किल्स बहुत अच्छी हैं, तो मैं जितनी ज़्यादा मेरी अच्छी नेगोशिएशन स्किल्स उतने बेस पे मैं टीपी के साथ गेम खेल सकता हूँ, ना कि मतलब ये तो मैंने सेल्स मैनेजर की जो सेलिंग सब यूनिट और बाइंग परचेसिंग सब यूनिट की नेगोशिएशन स्किल्स पे हो जाएगा, ना कि एक्चुअल वर्थ पे। कई बार नेगोशिएशन स्किल्स इतनी अच्छी होंगी कि सामने वाले से मान के चलिए परचेजिंग सब यूनिट है वो सिर्फ कॉस्ट पे उठा लेगा उसको पागल बना के, तो ये नेगोशिएशन स्किल्स पे भी डिपेंड कर जाता है। तो इन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए हम लोग डुअल प्राइस लेके आए थे। हमने कहा डुअल प्राइसिंग और टू पार्ट प्राइसिंग, ये टू कॉन्सेप्ट्स हम लेके आए थे इन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए। आपने कहा कि सर डुअल प्राइसिंग और टू पार्ट प्राइसिंग, मैंने कहा बिल्कुल dual pricing and two part pricing. अब डुअल प्राइसिंग क्या होती थी, हमने समझा था कि सेलिंग सब यूनिट अपने यहाँ क्या लेके चलती थी, जो जो भी वो प्राइस रखना चाहती है, हम कहते हैं लड़ाई मत करो, लड़ाई लड़ाई माफ करो, आप what you need to do is dual pricing में सेलिंग सब यूनिट, भाई हमने उससे कहा तू क्या चार्ज करना चाहती है, उसने कहा marginal cost plus opportunity cost, हमने कहा तू वो प्राइस ले। बाइंग सब यूनिट से क्या कहा, तू क्या चार्ज करना चाहती है, उसने कहा मैं मैं मार्केट प्राइस या सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट या रेलेवेंट कॉस्ट चार्ज करना चाहती हूँ, हमने कहा तू वो रख ले, जो डिफरेंस है तुम एक काम करो, तुम डिफरेंस को मेरे अकाउंट्स में एंड में सेटल कर देना, ये तुम कर देना। अब इसमें सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है, मान के चलिए कंपनी को एज अ होल को तो लॉस हो रहा है, लेकिन दोनों डिवीजन दिखा रही है मेरे को बड़ा अच्छा प्रॉफिट है, तो इसके अंदर इसके अंदर हमारी हमारी नेगोशिएशन तो सेटल हो जाती है, नेचुरल सी बात है, इसके अंदर सब ऑप्टिमल डिसीजन अवॉइड हो जाते हैं क्योंकि वो फिर इंटरनली ट्रांसफर करना चाह रहे होते हैं। लेकिन लेकिन आप कहोगे कि यार कई बार अनड्यू एडवांटेज मिल जाता है इंटरनल ट्रांसफर डिवीजन को, क्यों? उसको मालूम है कि वो कुछ भी करे उसको तो प्रॉफिट दिखाना ही मिल ही जाएगा, तो उसको कोई फर्क नहीं है। आपने कहा हाँ, क्योंकि उसके पास तो गारंटीड प्रॉफिट हो गया ना ऑटोमेटिकली, और जबरदस्ती का अनजस्ट एनरिचमेंट हो गया। आपने कहा कि ठीक बात है सर, जबकि बाइंग सब यूनिट भी इसी तरीके से अनजस्ट इंप्रूवमेंट लेके जा रहा है। अच्छा, ये इसके अंदर सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है, आर्टिफिशियल है, कंफ्यूजिंग है, और आपको मालूम है कि यार पैसे तो मिल ही जाने हैं जो भी एक्स्ट्रा है, तो ये मोटिवेटिंग नहीं रह जाता, क्योंकि आप कुछ भी कॉस्ट करिए, कुछ भी आपको मालूम है कि मैं ट्रांसफ़र करूंगा, मेरे को तो मैं जो चार्ज करना चाहूँगा कर लूँगा, तो ऐसी कोई मोटिवेशन नहीं आती क्योंकि मार्केट से कॉम्पीट नहीं कर रहे आप, ठीक है। अच्छा, मिसलीड कैसे कर रहा है? आपने कहा मिसलीड इस तरीके से करता है कि बिजनेस तो कंपनी एज अ होल तो लॉस में जा रही होती है, लेकिन दोनों प्रॉफिट दिखा रही होती हैं डिविजन्स। एक और आपने कहा कि कौन सा होता है, two part pricing. Two part pricing में हम क्या करते हैं, इन दिस हम कहते हैं कि यार देखो हम इंटरनल ट्रांसफर कर रहे हैं, तो हम एक तो कहते हैं अब देखो इंटरनल, अब जब मान के चलिए externally selling sub unit sell ही नहीं कर सकती, लेट अस से, ये सबसे ज्यादा कब लगता है जब एक्सटर्नली सेल ही नहीं कर सकती, तो हम क्या करते हैं, हम कहते हैं एक तो मार्जिनल कॉस्ट चार्ज करेंगे इंटरनल ट्रांसफर करने पे, मतलब रेलेवेंट कॉस्ट, प्लस हम क्या चार्ज करेंगे, प्लस हम लमसम फीस चार्ज करेंगे। सेलिंग सब यूनिट क्या कहेगा, मार्जिनल कॉस्ट के साथ मैं क्या चार्ज करूंगा, मैं लमसम फीस भी चार्ज करूंगा। अब अचानक दिमाग में आता है ये लमसम फीस क्या होती है। वो कहते हैं कि मान लीजिए मैंने आपको टेन थाउजेंड यूनिट्स की कैपेसिटी की कह दिया, आप मेरे को इस टेन थाउजेंड यूनिट्स के लिए आप मेरे को इतने रुपए देंगे एट पर्टिकुलर इंटरवल। अब अगर आप वो पूरे टेन थाउजेंड यूज कर लेंगे तो आपका फायदा, अगर कम यूज करेंगे तो योर लॉस। मेरे को आप लमसम देंगे, this will include my profit, my fix cost, everything.
कई बार कई लोग इसको पर यूनिट भी निकाल लेते हैं, लेकिन वो पर यूनिट निकालना सही नहीं है। इवन स्टडी मटेरियल पर यूनिट निकाल लेती है, वो गलत है। होता यह है हम सिर्फ हर यूनिट के लिए सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट पे कर रहे होते हैं, तो ये और लमसम एक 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 टाइम इंटरवल पे मिलता है। तो होता क्या है, आपका जो बाइंग सब यूनिट है उसको भी फायदा है कि अब मेरे को लमसम पेमेंट तो कर चुका, अब मैं जब भी परचेज करूंगा तो सिर्फ मेरी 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 रेलेवेंट कॉस्ट लग रही है, मार्जिनल कॉस्ट लग रही है, तो वो ऑब्वियसली उससे कम होगी कहाँ से, एक्सटर्नल मार्केट प्राइस से, तो ऑब्वियसली वो इंटरनली ही परचेज करना चाहेगा। ठीक है, ये सिचुएशन होती है टू पार्ट प्राइसिंग में। इसमें भी ये दिक्कत होती है कि अनजस्ट बेनिफिट उठा रहा होता है सेलिंग सब यूनिट, वो तो वैसे भी सेल नहीं कर पा रहा था, लेकिन अब इसमें आ, वो मार्जिनल कॉस्ट उसकी अगर वो ज़्यादा भी लगेगी तो भी उसको मालूम है कि सामने वाला दे रहा है, तो वो इतने एफिशिएंट नहीं होता। लेकिन फिर भी यहाँ पे फ़ायदा ये होता है कि ऑप्टिमल डिसीजन ऐसे हो जाता है कि वो इंटरनली खरीदना चाह रहा होता है। ठीक है, ये आपका ये आपका पूरा ट्रांसफर प्राइसिंग का revision था। अगर किसी को किसी भी तरीके से कोई डाउट हो, ही और शी मे आस्क।